नमस्कर विद दर्थिमित्रनौ आच्चे वीडियो मद आपन एट्स स्कॉलर्शिप एक्जाम मदिल टॉपिक एरिया यह टॉपिक वर छे 2023 चे आपन प्रिवेश एर क्वेशन्स पाना रावत फर्स्ट क्वेशन पावया in the adjoining figure angle y is equal to 90 degree high angle y 90 degree length of xy 8 meter length yz 15 meter wm perpendicular to xz wm perpendicular to xz wm is equal to 6 meter find the area of the figure है figure चाई अरिया काडाई चाई आपलेला इथा दोन triangle दिलेलेत xyz and wxz हे दोन triangle है दोन triangle चाई जरी एरिया काड़ून तेंचे आपन एडिशन के लित आपलेले है total figure चाई एरिया मिलेल आता angle चाई एरिया काड़ना चाई शुत्र माई ते आपलेला एरिया आप ट्रांगल 1 upon 2 into base into height हाँ formula है एरिया आप ट्रांगल काड़ना चाई आता इथा राइट राइट रांगल ट्रांगल है xyz एच बेस 50 ने हाइट येट है परन्तु ह्या wxz है ट्रांगल चाई जरी एरिया काड़ना चाई आप लेला तो येची भक्त ही ता height दी लेले आप लेला हाँ base काड़ना लागेल xz हाँ base है तो कसा काड़ता हील इथा xyz हा राइट आइंगल ट्रांगल है आणि हाँ xz हाँ hypertonus है तो पाइथा गोरस चे थेरमनों सरा पन 1z ची लेंद काड़ू शकतो हाँ hypertonus है मग 1z ची लेंद कशी मिड़न पाइथा गोरस थेरमनों सरा अप लेला 8 स्क्वेर प्लस 15 स्क्वेर अंडर रूट 8 स्क्वेर प्लस 15 स्क्वेर जर केला पन तर अपलेला एक जेड़ ची लेंथ मिड़ेल एड़ चा स्क्वेर है 64 प्लस 15 चा स्क्वेर है 225 दोनींची अडिशन है ते 289 आनी 289 चा स्क्वेर रूट है 17 मझे इथा ही एक जेड़ ची लेंथ आसनार है 17 मिटर मझे आपलेला आता इता बेस मिड़ाला है W, X, Z है ट्राइंगल चा ता आपन दोनी ट्राइंगल चे आपन एरिया काड़ू शकतो पहलेंदा X, Y, Z चा एरिया काड़ू है इता फर्मिला 1 आपन टू इन्टू बेस इन्टू हाइट यह चानू शार एरिया आप ट्राइंगल X, Y, Z तो इता ओन आपन टू इता बेस है 15 आने हाइट है 8 आता टू ने इता डिवाइड होता फोरला 2, 4, 0, 8 15 इन्टू फोर 60 स्क्वेर मिटर हाँ X, Y, Z चा एरिया आला आता ट्राइंगल W, X, Z चा एरिया काड़वा एरिया ओप ट्राइंगल W, X, Z पुनना सेम फर्मिला इस करोया 1 आपन 2 इन्टू बेस इन्टू हाइट इता बेस है 17 आने हाइट है 6 2 ने इता डिवाइड होता था 6 ला 17 इन्टू 3, 51 स्क्वेर मिटर हाँ यह रिया आला ट्राइंगल Y, X, Z चा यह दो निंची टोटल कवर्या मझा आपना तोटल फिगर चा यह रिया मिले इता ही जी टोटल एते ती 111 स्क्वेर मिटर 111 स्क्वेर मिटर एते एती टोटल तह इता अप्शन नंबर 2nd is the correct answer नेक्स्ट क्वेर पवया टो रेक्टेंगलर ग्राउंड है एरिया 1541 स्क्वेर मिटर और 759 स्क्वेर मिटर रिस्पेक्टिवली इप बोथ ग्राउंड है जेम ब्रेथ फाइंड ब्रेथ अप्ड अप्ड ग्राउंड अथा पर अप्ड ब्रेथ मातरे दो नी ग्राउंड ची सेम है लेंथ समझा यह एची L1 यह एची L2 आणि एक ग्राउंड चा एरिया is 1541 स्क्वेर मिटर आणि 2nd ग्राउंड चा एरिया is 759 स्क्वेर मिटर आता area of rectangle तुम्हाला formula माई ती area of rectangle चा length into breath length into breath हा formula आई area of rectangle चा आता जर दोनी ground ची जर breath से माँ चेल तो त्या breath ने जी काई breath ची length ची लें ता सें तीने यह लापण divide होईल गल्लापण divide होईल आनि 759 अनि 759 लापण divide होईल इन breath ने महंगे यह जया option माद है कोंता नमबर है कि जाने 1541 लापण divide होता आनि 759 लापण divide होता आसा एकस नमबर है तो मझा इता 23 23 नेस फ़क्त दोनी नमबरला डिवाइड होता मनुन त्या ग्राउंची त्या दोनी ग्राउंची ब्रेतास नरे 23 meter, option number 3. Next question पावया, area अपर सर्कल इज दिनुटेड भाई and radius भाई आर, चुछ दे कर्क्रेक्ट स्टेटमें फ्रॉलाइं भाई आर, आता अपलेला area अपर सर्कल माई ती है, area अपर सर्कल, त्याचा फर्मला है, पाई आर स्क्वेर, पाई आर स्क्वेर, इता area ये ने दाखोलेले, मांज़ आपन मनुशक्त, a is equal to पाई आर स्क्वेर, आता इता पाई ची जी भ्याल्यों ए ती को कॉंस्टन्ट है, मांज़ आपन आसा मनुशक्त, a is directly proportional to r स्क्वेर, आपन आसा मनुशक्त, मांज़ इता option number 4, is the correct statement, next question पावय, in the adjoining figure, an isocellus trapezeum is drawn, the measurements of sides of the figures are as follows, length qr is equal to length ps is equal to 5 units, आता ps 5 units है, qr पन 5 units है, त्या चलंतर pq 5 units and pt 4 units, इता pq 5 units है, आणी pt 4 units है, find the area of quadrilateral pqrs, आता इता बगा, हाँ trapezeum है, trapezeum चा एरिया चा formula, area of trapezeum, area of trapezeum is equal to 1 upon 2 into sum of lengths of parallel sides, sum of lengths of parallel sides into height, हा formula है trapezeum चा एरिया चा, आता इता parallel side मदे pq ची लेंद आपले दिले ले, आपले आला esr ची लेंद पाई जे, हाँ total, ही total लेंद पाई जे, आता इता बगा, pq 5 है, मन्जे tm पन 5 अरे, त्या चनंतर हा right angle triangle है, pts, आनी इता ही height 4 है, हा pts चा, हा hypertenus है, मन्जे पाईथागोर स्थियरम नू सार, हे st ची लेंद आपले इन 3 units, आनी इकड़ पन, इता हा पन qmr, हा पन right angle triangle है, इता qr hypertenus है, आनी इता pt फोरे इता qm पन फोरे इल, आनी मंग पाईथागोर स्थियरम नू सार, इता या मार ची लेंद इल 3 units, कारण 3, 4, 5, हे पाईथागोरे इन ट्रिपलेट है, त्या मूल इता 3 हील, मही टोटल लेंद जाली किती, 3 प्लस 5, 8, प्लस 3, 11, ही टोटल लेंद 11 unit जालेले, आता आपलेला दोनी पैरलल साइड ची लेंद मिलालेले, आपना आता है फोर्मिला मादे है वैलूटा हून, आपन यह चाईरिया काड़ू शकतो, आता इता ओन आपन 2, सम अप लेंद साप पैरलल साइड, है पी क्यू और एस आर है पैरलल साइड से, त्यांचे अइडिशन करुए, 5 प्लस, इस सेकंड पैरलल साइड है 11, आनी इन्टो हाइट, हाइट इता 4 है, इता 1 आपन 2, 5 प्लस 11, 16 इन्टो 4, आता इता 2 ने आपन डिवाइड होता है इता 16 ला, 2 एट सार 16, मगी ता 8 इन्टो 4, 32 स्क्वेयर इनिट्स, 32 स्क्वेयर इनिट्स, यहड़ा है ट्रपीजियम चाहे रहे है, तो इता option नंबर 3 is the correct option, विद्धर्थी मित्रण आच्चे वीडियो मदे आपन ये रहे ये टोपिक वर्चे 2023 चे, अच्छा वीडियो तो माला आवडला सेल तर लाइक शेर सब्सक्राइब जरू कर, थेंक्यू,